नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि Bihar में देखने को मिला कि कैसे नए नए मिनिस्टर बने Tej Pratap yadav दरअसल अपने सरकारी मीटिंग में अपने जीजा को साथ ले गए हैं। और ये तस्वीर जहां सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रही है, तो इसके बाद अब BJP ने इस पर तंज कसते हुए सीधे तौर पर नीतीश कुमार से सवाल किया है कि क्या अब सरकारी बैठकों में कोई भी अपने दामाद या बहनोई को ले जा सकता है, इसी के साथ ही वो मीटिंग का संचालन भी कर सकता है, क्या इसकी इजाजत नीतीश कुमार देते हैं? आपको बता दें जहां सुशील कुमार Modi ने ये बात पूछते हुए तंज कसा है, तो इसी के साथ ही BJP प्रवक्ता निखिल आनंद ने भी ये सवाल नीतीश कुमार से किया है। आपको बता दें एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है जिसमें साफ-साफ देखा जा सकता है कि Tej Pratap yadav बैठे हुए हैं और उसके बगल में उनके जीजा यानी कि शैलेश यादव बैठे हैं। ये दरअसल lalu prasad yadav के सबसे बड़े दामाद हैं और उनका इस कदर मीटिंग में बैठना अपने आप में सवाल खड़ा करता है। और लोग ये भी कह रहे हैं कि वो मीटिंग में दरअसल सिर्फ बैठे ही नहीं थे, बल्कि इस पूरी मीटिंग का संचालन उनके द्वारा किया गया था। आपको बता दें कि अभी-अभी नए-नए कैबिनेट का गठन हुआ है Bihar में, नई सरकार बनी है। हालांकि एक बार फिर से मुख्यमंत्री के तौर पर नीतीश कुमार हैं, लेकिन अगर हम बात करें डेप्यूटी CM तो वो tejashwi pratap yadav बने हैं और Tej Pratap yadav को पर्यावरण डिपार्टमेंट दिया गया है और पोल्यूशन कंट्रोल को लेकर के ये अहम बैठक की जा रही थी और इस बैठक का संचालन उनके जीजा शैलेश यादव करते हुए दिखाई दिए। बताया जा रहा है कि ये जो बैठक है वो Tej Pratap yadav की पहली बैठक थी मिनिस्टर के तौर पर और वहां पर उन्होंने अपने जीजा को वो साथ ले गए। तो ये सवाल उठाता है कि क्या वो इतने कैपेबल नहीं थे कि इस मीटिंग का संचालन करने के लिए उन्होंने अपने जीजा को वो साथ ले गए ताकि उनके जीजा इस बैठक का संचालन कर सकें। आपको बता दें इसको लेकर के तमाम लोग सोशल मीडिया पर सवाल खड़े करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अपने अंदाज के लिए अक्सर सुर्खियों में रहने वाले Bihar के नए वन एवं पर्यावरण मंत्री Tej Pratap yadav एक बार फिर से चर्चा में आ गए हैं। मामला सरकारी बैठक में बहनोई शैलेश कुमार को साथ ले जाने का है। Bihar राज्य प्रदूषण नियंत्रण परिषद की पटना प्रधान कार्यालय में हुई बैठक में लालू प्रसाद के बड़े दामाद और डॉक्टर मीसा भारती के पति शैलेश कुमार पर्यावरण नियंत्रण बोर्ड के चेयरमैन के ठीक बगल वाली कुर्सी पर बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। इसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद बहस छिड़ गई है। BJP प्रवक्ता निखिल आनंद ने तस्वीर शेयर करते हुए चुटकी ली।
अपने Twitter हैंडल पर निखिल आनंद ने लिखा कि Bihar के वन एवं पर्यावरण मंत्री श्री Tej Pratap yadav को कोई हल्के में ना ले, हमारे भाई शैलेश जी भी साथ बैठे हैं। निखिल आनंद ने यह भी लिखा कि मेरा दावा है कि राजद के सभी मंत्रियों से शैलेश जी ज्यादा समझदार हैं, ज्ञानी हैं, टैलेंटेड जरूर हैं। शैलेश भाई का आशीर्वाद रहा तो Tej Pratap सबसे बेस्ट मिनिस्टर साबित होंगे। साथ ही निखिल आनंद ने अपने Twitter पर मीडिया से बातचीत की और उन्होंने कहा कि शैलेश कुमार इंजीनियर हैं, आईआईएम से उन्होंने मैनेजमेंट की पढ़ाई की है। आरजेडी के जितने भी मंत्री हैं उनके मुकाबले तो वे ज़्यादा पढ़े लिखे ज़रूर हैं। अगर वे लालू जी के दामाद की जगह उनके पुत्र होते तो राजनीति में शीर्ष पर होते। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आरजेडी राजनीतिक नहीं पारिवारिक दल है। विभागीय बैठक में किसी बाहरी की एंट्री कैसे हो सकती है? Tej Pratap yadav उन्हें ले गए या शैलेश कुमार खुद आए, ये तो अलग की बात है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि एबीपी News से बातचीत में BJP नेता निखिल आनंद ने कहा कि शैलेश इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हैं, वो आईआईएम के प्रोडक्ट है, उन्होंने मैनेजमेंट की पढ़ाई की है। स्पष्ट तौर पर आरजेडी के जितने भी मंत्री हैं उनके मुकाबले शैलेश ज्यादा समझदार, ज्ञानी और टैलेंटेड हैं। अगर वे lalu yadav के बेटे होते तो राजनीति में सबसे ऊपर होते। BJP नेता ने आरजेडी पर निशाना साधते हुए कहा कि आरजेडी एक राजनीतिक पार्टी नहीं बल्कि एक पारिवारिक दल है। विभागीय बैठक में कोई बाहरी व्यक्ति नहीं जा सकता, लेकिन Tej Pratap yadav उनको साथ ले गए। इसके साथ ही निखिल आनंद ने सीधे तौर पर आरजेडी पर आरोप लगाया और कहा कि एक अपराधी को लॉ मिनिस्टर बना दिया गया, हम तो इस्तीफे की मांग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री चुप हैं, tejashwi yadav भी चुप हैं। कृषि मंत्री पर चावल घोटाले का आरोप है और सभी लोग चुप्पी साधे हुए बैठे हैं। इसी के साथ ही आपको बता दें, BJP नेता और Bihar के पूर्व डेप्यूटी CM sushil modi ने भी ट्वीट कर कहा, क्या Bihar में दामादों को सरकारी बैठकों में केवल भाग ही नहीं लेते बल्कि संचालन की अनुमति भी मिल गई है। कम से कम लालू के दामाद को तो अवश्य मिल गई है, कौन अधिकारी पूछने की हिम्मत करेगा। आपको बता दें कि Facebook पर Tej Pratap yadav ने बैठक की तस्वीरें शेयर की है। साथ ही उन्होंने लिखा कि राज्य में बढ़ते प्रदूषण को कैसे रोका जा सके उस पर विचार विमर्श किया गया है। आपको बता दें, साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि प्रदूषण नियंत्रण कानून का सख्ती से पालन कराया जाए। इसी के साथ ही BJP के बढ़ते हमले के बाद पहले तो आरजेडी नेता इस मामले से बचते हुए दिखाई दिए, लेकिन मामला बढ़ता देख अब आरजेडी के नेता सफाई पर सफाई पेश करते हुए नजर आ रहे हैं। आरजेडी प्रवक्ता शशि यादव ने मीडिया से कहा कि शैलेश यादव किसी काम से Tej Pratap से मिलने गए थे, मीटिंग चल रही थी, इसलिए उन्हें वहीं बैठकर इंतजार करने के लिए कहा गया। किसी मंत्री के चैम्बर में जाना कोई गुनाह नहीं। शैलेश कुमार ने किसी भी अधिकारी को कोई निर्देश या आदेश नहीं दिया है। इसी के साथ ही आपको बता दें कि पटना हाई कोर्ट में एक पीआईएल दाखिल की गई है। इसमें जिस तरीके से नीतीश कुमार जो कि Bihar के इस वक्त मुख्यमंत्री हैं, वो उनकी लगातार जो पलटी हो रही है उसको लेकर के ये याचिका दायर की गई है और बताया जा रहा है कि उनकी कुर्सी पर खतरा है। देखा जा रहा है कि नीतीश कुमार लगातार किस कदर वो पलटी खाएं। पहले वो lalu prasad yadav के साथ थे, फिर वो BJP में शामिल होते हैं, इसके बाद अब एक बार फिर से वो lalu prasad yadav के साथ चले गए हैं। तो इस मामले को लेकर के एक पीआईएल पटना हाई कोर्ट में दाखिल की गई है। इससे नीतीश कुमार और इसी के साथ ही आरजेडी की मुश्किलें बढ़ने का जो है सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा, ऐसा भी कहने की बातें सामने आ रही है। इसी के साथ ही जहां Tej Pratap yadav अपने जीजा को साथ ले जाने की वजह से लगातार सुर्खियों में है, ट्रोल हो रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर अगर देखें तो tejashwi प्रताप यादव जो कि Tej Pratap yadav के भाई हैं, वो भी दरअसल अपने सलाहकार को अपनी बगल वाली कुर्सी पर बैठाए हुए नजर आते हैं। इसको लेकर भी लोग सवाल पूछते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि सीधे तौर पर यदि प्रोटोकॉल की बात करें तो प्रोटोकॉल यही कहता है कि आपका पर्सनल सेक्रेटरी या फिर कोई सलाहकार है किसी मिनिस्टर का, तो वो ब-, उस मिनिस्टर के चेयर के साथ नहीं बैठता, बल्कि उसके पीछे के चेयर में उन सलाहकार या फिर पर्सनल सेक्रेटरी को जगह दी जाती है। ये भी चीजें सामने आ रही है। इसी के साथ ही जहां BJP ये सवाल उठा रही है कि क्या अब जिस तरीके से Bihar में सियासत चल रही है तो इसमें परिवारवाद की जड़ किस कदर मजबूत है, ये साफ-साफ Tej Pratap yadav की इस मीटिंग वाली तस्वीर में देखने को मिलता है कि कैसे वो अपने इस मीटिंग में अपने जीजा को साथ लेकर के गए हैं। lalu prasad yadav के बड़े दामाद हैं शैलेश यादव और ये मीटिंग में बैठे हुए हैं। और साथ ही सूत्रों का ये कहना है कि ये सिर्फ मीटिंग में बैठे हुए नहीं हैं, बल्कि इस पूरी मीटिंग का संचालन शैलेश यादव के द्वारा किया गया है। Tej Pratap yadav उनको साथ इसलिए लेकर के गए थे ताकि वो अधिकारियों को निर्देश दे सके और क्या डिपार्टमेंट में आवश्यकता है, किस तरीके की रणनीति बनाई जा सके, इस पर भी जो मुहर लगी वो शैलेश यादव के द्वारा लगी है, ऐसी भी खबरें सामने आ रही है सूत्रों के हवाले से। और जिस कदर अब पूछा जा रहा है BJP के द्वारा नीतीश कुमार से कि क्या नीतीश कुमार इस बात की इजाजत दे दिया है उन्होंने आरजेडी को और Bihar के तमाम मिनिस्टर्स को कि वो अपने साथ अपने परिवार के किसी भी सदस्य को लेकर के आ सकते हैं, सरकारी बैठक में शामिल करवा सकते हैं, सरकारी बैठकों का संचालन भी करवा सकते हैं। क्या ये इजाजत अब Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मिनिस्टर्स को दे दी है? ये सवाल लोग उठाते हुए नजर आ रहे हैं। आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।